जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 24 फरवरी और 25 फ़रवरी 2023 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किन ग्रहों की युति होगी और उससे क्या योग बनेगा, और इन सभी चीजों का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपके जीवन के हर एक क्षेत्र पर किस तरह से होगा। हर छोटे से छोटा बदलाव, हर बड़े से बड़ा बदलाव, हर एक चीज के बारे में विस्तार से जानेंगे। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहती हैं। तो चलिए सबसे पहले अब इन्हीं दो दिनों के तिथि नक्षत्र योग के बारे में जान लेते हैं। 24 फरवरी का दिन, ये शुक्रवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है और अश्विनी नक्षत्र रहेगा। इस दिन शुक्ल नाम का योग बना है, जिसके स्वामी माँ पार्वती हैं। बहुत ही शुभ योग माना जाता है किसी भी शुभ कार्य के लिए। इस दिन चंद्रमा मेष राशि में है, राहु के साथ युति कर रहे हैं और सूर्य कुंभ राशि शनि के साथ शतभिषा नक्षत्र में। सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा और रवि योग बनेगा। दोनों ही योग पूरा दिन रहेंगे। अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक। अब 25 फरवरी का दिन, तो ये जो दिन है शनिवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है, भरणी नक्षत्र रहेगा और ब्रह्म नाम का योग बनेगा। चंद्रमा मेष राशि में राहु के साथ, सूर्य कुंभ राशि में है शनि के साथ, शतभिषा नक्षत्र और त्रिपुष्कर योग है जो कि तीन गुना लाभ के लिए जाना जाता है। साथ में रवि योग भी बना हुआ है पूरा दिन और अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। इन्हीं के आधार पर जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। बहुत अच्छे योग भी बने हुए हैं, योग का प्रभाव भी आपके ऊपर रहेगा, बाकी ग्रहों का प्रभाव भी रहेगा। तो चलिए पहले जानेंगे 24 फरवरी के बारे में कि ये जो 24 फरवरी का दिन है ये आपके लिए कैसा होने वाला है। सबसे पहले स्वास्थ्य की बात करेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से ये जो दिन है ये अच्छा है। आप कुछ बाहर की गतिविधियों में ज़्यादा सम्मिलित रहेंगे। आप, आपके अंदर एनर्जी होगी, उस एनर्जी का सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे। आज अपने दोस्तों के साथ मिलकर कुछ ऐसी कठिनाइयों को हल कर पाएंगे जिनसे आप काफ़ी समय से जूझ रहे थे। आपका ज्ञान और आपका हास परिहास आपके चारों ओर लोगों को प्रभावित करेगा, प्रभावित करेगा और ये तुला राशि के लोगों का एक गुण है कि सभी लोगों के साथ हँसी खुशी का वातावरण बनाकर रखते हैं, एक बैलेंस बनाकर रखते हैं। दिन बहुत अधिक रोमांचक भी रहेगा। प्रेम जीवन के मामले में तो बहुत अधिक रोमांचक आज रहने वाला है। जिनसे आप प्रेम करते हैं उनसे संपर्क करें, उनके साथ वक्त बिताएँ और इस दिन का लुत्फ उठाएँ। कार्यक्षेत्र की बात की जाए तो आपके कार्यक्षेत्र में भी आपकी कड़ी मेहनत का रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। आपकी मेहनत रंग लाएगी। आज कोई आपको किसी तरह का सरप्राइज भी दे सकता है, या तो आपका जीवन साथी सरप्राइज दे सकता है, या फिर आपका अगर कोई पार्टनरशिप में काम चल रहा है तो वहाँ आपको किसी तरह का सरप्राइज मिल सकता है। क्योंकि जो चंद्र की युति राहु के साथ है, सप्तम भाव में है, तो आज कुछ ना कुछ ऐसी स्थितियाँ ज़रूर होंगी जहाँ आपको आश्चर्यजनक रूप से चीज़ें जो है वो देखने को मिलेंगी। कुछ कामों में ज़बरदस्त सफलता मिलने का भी योग है। पार्टनरशिप में काम करते हैं उन लोगों के लिए भी अच्छा है। दुकानदारी करते हैं, जिनके डेली इनकम का काम है, वो उनके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, अजनबी लोगों पर भरोसा करने से आपको बचना होगा। और जो भी आप काम करते हैं, चाहे आप जॉब करते हैं, किसी तरह की योजना आपने बना रखी है, तो अपनी योजनाओं को गोपनीयता से बनाकर रखना है, यानी अपनी योजनाओं के बारे में ज़्यादा खुलकर आपको बातें नहीं बतानी है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। आज अपने किसी मित्र से मिलने आप उनके घर जा सकते हैं, इससे आपकी दोस्ती भी मजबूत होगी और उनको किसी न किसी तरह की जो मदद की आवश्यकता है वो भी उनको मिल पाएगी। रिश्ते काफ़ी मधुर बनते हुए दिखाई दे रहा हैं। स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए भी दिन जो है वो काफ़ी फेवरेबल होने वाला है। आपका ध्यान पूरा पढ़ाई की तरफ रहेगा। मेष राशि के चंद्रमा हैं और मेष राशि के चंद्रमा आपको ऐसी जगहों से लाभ दिला सकते हैं जहां किसी तरह से आप कलात्मक फील्ड से जुड़े हुए हैं, तो ऐसी जगह से लाभ की उम्मीदें आपके लिए ज़्यादा बनती हुई दिखाई दे रही हैं। सप्तम भाव बदलावों के लिए भी जाना जाता है, साझेदारी के लिए भी जाना जाता है और किसी भी काम को आप शुरू करना चाहते हैं या पहले से ही आपने शुरू कर रखा है और अभी आपके सामने अगर कोई पार्टनरशिप के लिए आपको ऑफर देता है तो आप अच्छे से सोच समझ कर डिसीजन ले सकते हैं। ये पार्टनरशिप का ऑफर आपके लिए फ़ायदेमंद भी रहेगा। तो कुल मिलाकर ये जो दिन है अच्छा है। सर्वार्थ सिद्धि योग जो बना हुआ है ये आपके कामों को सिद्ध कराएगा। थोड़ी मेहनत पे ज़्यादा लाभ की उम्मीदें आप कर सकते हैं। उपाय के तौर पर आप हनुमान चालीसा का पाठ ज़रूर करें, इससे आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी और इससे आप अपने कामों पर भी पूरा ध्यान दे पाएंगे। चलिए अब जानते हैं हम 25 फरवरी के बारे में। 25 फरवरी का दिन आपके लिए कैसा होने वाला है।
योग की बात की जाए, एक तो ब्रह्म नाम का योग बनेगा, दूसरा त्रिपुष्कर योग इस दिन बना हुआ है। त्रिपुष्कर योग बहुत ही शुभ योग माना जाता है, नाम से ही जैसा प्रतीत होता है, त्रि यानी कि तीन, यानी तीन गुना आपको लाभ दिला सकता है थोड़े कम प्रयास करने पर ही, इसलिए इसका फायदा आपको जरूर उठाना चाहिए। चंद्रमा सप्तम भाव में ही विराजमान है राहु के साथ। कुछ चीजों को लेकर आप थोड़े से क्रोधित जरूर हो सकते हैं, जो चीजें आपके हिसाब से ना चलें तो क्रोधित आप हो सकते हैं, लेकिन आपको अपने लिए ये पता है कि कौन सी चीजें आपके लिए कहाँ नुकसानदायक है, और ये सबसे बड़ी बात है। तो चीजों को अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। साहसी होंगे, दृढ़ निश्चयी होंगे। देखिए, जीवन में कोई भी राह जो है ना वो आसान नहीं होती, इसलिए आसान राह चुनने की बजाय आप अपने काम पर ज़्यादा फोकस करें, धैर्य से काम करें। दोपहर को दो बजे से शाम के छः बजे तक का समय आपके लिए बहुत लकी रहेगा। इस समय अवधि में आपको ज़रूर अपने कामकाजी जीवन में ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी जो आपको खुश करने वाली होंगी। कार्यालय में अगर कुछ परेशानी चल रही थी तो वो भी दूर हो जाएगी और जिन परेशानियों को आप जब तक झेलते आ रहे थे उनसे बाहर निकल कर आप काफ़ी अच्छा फील भी करेंगे। आपके रिश्तों के लिए भी ये दिन अच्छा है, नए रिश्ते शुरू हो सकते हैं और साथ में अगर आप विवाह के योग्य हैं तो विवाह की बातें भी चल सकती हैं, विवाह की बातें आगे बढ़ सकती हैं। अगर आप व्यापार करते हैं तो आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी, ऐसे लोगों से बचना होगा जो काम काज के जरिए आपके अंदर की बातों को जानना चाहते हैं, ऐसे लोगों से आपको बचकर रहना है। अच्छा लक्ष्य बनाया है तो उस लक्ष्य को पाने का प्रयास करते रहें, जितनी जल्दी आप उस लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ेंगे उतना अच्छा रहेगा। कर्मठ बने और जो कर्मठ होता है, निष्ठावान होता है, वो अपने साथ बाकी लोगों को भी जोड़कर चलता है और यही तुला राशि की खासियत भी होती है। तो व्यवसाय में नई ऊंचाइयां छूने छूने के लिए तैयार हो जाएं और साथ में अपना आपकी किस्मत भी आपका पूरा सपोर्ट करेगी। घर किसी न किसी वृद्ध आश्रम में आप कुछ दान करके जरूर आएं, ये आपके कारोबार में बरकत कराने वाला होगा। बाकी प्रेम जीवन अच्छा है और साथ में दाम्पत्य जीवन भी अच्छा है, बेहतर दिन रहेगा। कुछ घूमने फिरने का प्रोग्राम बना सकते हैं शाम के समय, तो उससे आपका दिन भी और अधिक रोमानी हो जाएगा। साथ तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।